national pension system, इस पर मैं लेकर आई थी अपना पिछला वीडियो kaam ki baat में, और मुझे लगा इस पर ही थोड़ी सी और बातचीत करनी बाकी है, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने बात की थी केवल NPS के टियर वन अकाउंट की, जो कि प्योरली एक पेंशन अकाउंट होता है, लेकिन साथ ही में आप टियर टू अकाउंट भी खोल सकते हैं। तो क्या है ये NPS का टियर टू अकाउंट, क्या आपको खोलना चाहिए? इसी सवाल का जवाब आज मैं आपके लिए kaam ki baat में लेकर आई हूं। अगर आप मेरे ये वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर देखते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को आई होप आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, नहीं किया है तो अभी कर लीजिए प्लीज़, ताकि इस तरह के kaam ki baat आपसे मिस ना हो। और अगर आप मेरे वीडियो satya hindi के यूट्यूब चैनल पर देखते हैं तो satya hindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को भी क्लिक करें। जिनके पास NPS का टियर वन अकाउंट है वही NPS tier two अकाउंट खोल सकते हैं। लेकिन इस टियर टू अकाउंट की मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बात नहीं की थी और इसमें एक अलग वीडियो इसलिए बना रही हूँ कि कई सारे सवाल आ रहे थे, तो, तो लेकिन जो मैंने कहा वो इसलिए कि NPS tier 2 जो है उसका आपके रिटायरमेंट से कोई लेना देना नहीं है, वो बस एक फैसिलिटी है जो NPS tier 1 के साथ टियर टू अकाउंट खोलने की मिल रही है। इसे आप ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड के तौर पर देखिए, क्योंकि इसमें आपके रिटायरमेंट से जुड़े ना कोई लॉक इन पीरियड है, ना कुछ आपको एनुइटी में इन्वेस्ट करना है। ये सीधा सीधी एक इन्वेस्टमेंट होगा जो आप प्योरली पेंशन फंड्स में कर रहे होंगे। तो क्या होता है NPS का टियर टू अकाउंट? ये है NPS tier 1 का छोटा भाई, लेकिन दोनों ही भाई एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। NPS tier 1 जो है वो आपके रिटायरमेंट और पेंशन को ध्यान में रखकर किया जाता है और वैसा ही इन्वेस्टमेंट होता है। इसके विड्रॉल के नियम भी आपके रिटायरमेंट से जुड़े होते हैं। लेकिन NPS tier 2 जो है एक वॉलंटरी अकाउंट है, अगर आप चाहें तो खोलें, ना चाहें तो नहीं खोलें, और इसमें आप पैसा जब चाहे विड्रॉ कर सकते हैं, जब चाहे डिपॉजिट कर सकते हैं। कोई ऐसी आपके ऊपर बंदिश नहीं है कि आपको इतने पैसे इन्वेस्ट करने ही हैं या आपको अभी निकालना है, इसमें कोई भी इस तरह की बंदिश नहीं है। लेकिन NPS tier 2 अकाउंट वही लोग खोल सकते हैं जिनके पास NPS का टियर 1 अकाउंट होगा। अगर टियर 1 अकाउंट नहीं है तो आप टियर 2 अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। तो ये ज़रूरी है कि अगर आप टियर 2 अकाउंट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास टियर 1 अकाउंट होना चाहिए। आप इसे ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड भी कहा जाता है, क्योंकि आप इसमें वही पेंशन फंड मैनेजर्स जिनके पेंशन फंड आप NPS tier 1 में खरीदते हैं, उन्हीं के पेंशन फंड्स में आप यहाँ पर भी इन्वेस्ट कर रहे होंगे और उनके एसेट में उनका जो एसेट एलोकेशन मिक्स होगा वो होगा 10 से 25 परसेंट इक्विटी, नब्बे परसेंट तक डेट और फिर कुछ और जो बचे बचे पाँच परसेंट है वो होगा लिक्विड फंड्स में। और वही आठ पेंशन फंड मैनेजर्स हैं जो कि इक्विटी, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, बॉन्ड और ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड से जुड़े हुए फंड्स आपको देते हैं। आ, अब ये भी समझ जाइए कि जो NPS tier -II है इसमें कोई भी टैक्स बेनिफिट नहीं मिलता है, लेकिन मिलता भी है। टैक्स बेनिफिट मिलता है सिर्फ उनको जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, यानी कि जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं और NPS का वो टियर 2 अकाउंट खोलते हैं तो उन्हें कोई भी tax benefit in fact NPS tier 2 में नहीं मिलता है। जो बेनिफिट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मिलता है NPS tier -II में वो ये है कि अगर वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो उन्हें 80C की छूट मिल पाएगी, यानी वो इनकम में इसको डिडक्शन के तौर पर दिखा सकते हैं। लेकिन ये भी ध्यान रहे कि तब उन्हें तीन साल के लॉक इन पीरियड को फॉलो करना होगा और उसे कहते हैं NPS tier 2 tax saving scheme, यानी तीन साल का लॉक इन है और आप उसमें जो इन्वेस्ट करेंगे वो 80C की आपको छूट दिलाएगा। शर्त ये कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तभी आप इसे ऑप्ट कर सकते हैं। ऑल सिटीजन्स जो हैं उनके लिए ये ऑप्शन नहीं है, केवल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ये ऑप्शन है कि वो 80C की छूट इसके तहत ले सकते हैं। तो इसीलिए कई बार लोग सोचते हैं कि इसमें करने का क्या फ़ायदा है, क्यों करें हम NPS tier -II में जब हमें इसे टैक्स बेनिफिट भी नहीं मिल रहा है। तो इस सवाल को मैं भी सोच रही थी और मुझे लगा कि क्यों आप करें। आपको इसलिए करना चाहिए कि अगर आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, यानी ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, ज़्यादा वोलेटिलिटी जो है वो नहीं झेलना चाहते हैं, तो NPS tier -II एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। म्यूचुअल फंड है, बिल्कुल उसी तरह आप निवेश कर रहे होंगे, फिक्स्ड फंड मैनेजर्स के जो फंड्स हैं उसमें आप निवेश कर रहे होंगे। और अगर आपके पास सरप्लस पैसा बच रहा है, आपकी सारी प्लानिंग इन्वेस्टमेंट आपने सब जगह की है, पर कोई सरप्लस पैसा आपके पास बच रहा है जिसको आप कहाँ इन्वेस्ट करें आप समझ नहीं पा रहे हैं, तो NPS tier -II एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। NPS tier -II के अकाउंट ओपनिंग के लिए आपको एक हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना होगा, लेकिन इसके बाद जो लिमिट है वो ढाई सौ रुपये की है। हर साल ढाई सौ रुपये अगर आप डालते रहेंगे तो ये अकाउंट जो है एक्टिव रहेगा। तो ढाई सौ जो है मिनिमम रिक्वायरमेंट इसकी ईयरली रहती है। आप NPS tier 1 अगर बंद करेंगे तो टियर 2 भी अपने आप क्लोज हो जाएगा। इसीलिए NPS tier 2 को जिंदा रखने के लिए ज़रूरी है कि आपका NPS tier 1 अकाउंट हो और वो चलता रहे।
इन केस जिनका NPS का अकाउंट है उनकी डेथ हो जाती है तो वो NPS tier 1 जो है वो समय से पहले बंद हो जाएगा और इसी के साथ टियर 2 भी जो है उसे भी क्लोज करना पड़ेगा। आप टियर 2 से पैसे NPS के टियर 1 अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मान लीजिए आपने यहाँ पर जो पैसे आपके टियर 2 में जमा हो गए हैं, आपको लगता है कि इससे मैं एक एनुइटी प्लान खरीद लूँगा, अपने रिटायरमेंट में इस पैसे को मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो आप टियर 2 से पैसे टियर 1 अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन ये वाइस वर्सा नहीं किया जा सकता, यानी आप टियर 1 से टियर 2 में पैसे नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जहां तक टैक्स की बात है तो NPS tier 2 से जब आप पैसे विड्रॉ करेंगे, वैसे आपको छूट है, आप जब चाहें विड्रॉ करें, लेकिन जब भी आप पैसे विड्रॉ करेंगे ये आपके इनकम का हिस्सा माना जाएगा और आपके इनकम टैक्स के स्लैब के मुताबिक आपको टैक्स इस पर देना होगा। ये टैक्स फ्री नहीं है, यहाँ से होने वाली कमाई आपके इनकम में जुड़ेगी और उसके हिसाब से आपको टैक्स देना होगा। जैसा कि NPS tier 1 में होता था कि आप जब विड्रॉ करते हैं 60 साल होने के बाद इस, अ, अ, NPS tier 1 से 60% का हिस्सा कॉर्पस जब आप निकालते हैं तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगता था, लेकिन NPS tier 2 में आपको टैक्स देना होगा। जब भी आप विड्रॉ करेंगे वो पैसा आपके इनकम का हिस्सा मानी जाएगी और आपको उस पर टैक्स देना होगा। तो टैक्स के, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से NPS tier 2 में ज़्यादा फायदा नहीं है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तभी आपको फायदा होगा, लेकिन अगर आपके पास टियर 1 है और आपके पास कुछ सरप्लस फंड है जो आपको लग रहा है कि आप कहाँ इन्वेस्ट करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो एक कंजर्वेटिव इन्वेस्टमेंट के तौर पर NPS tier 2 एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। NPS tier 2 का जो इन्वेस्टमेंट कॉस्ट है वो भी म्यूचुअल फंड के, अ, कंपैरिजन में आपको सस्ता लगेगा, क्योंकि pension fund manager 0.01% जो है आपको चार्ज करते हैं और आप म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहे होंगे और इसमें आपको वोलैटिलिटी जो है वो कम नज़र आएगी, आपको रिस्क जो है वो कम नज़र आएगा। एक कंजर्वेटिव इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो NPS tier 2 एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन ध्यान रहे NPS tier 2 का, अ, कोई भी रिश्ता आपके रिटायरमेंट से नहीं है, ये बस इन्वेस्टमेंट है। आप इन्वेस्टमेंट आप टियर 1 जो है वो करेंगे अपने रिटायरमेंट के लिए, टियर 2 है आप अगर आप सरप्लस फंड्स को यहाँ पर डालना चाहते हैं, फ़ायदा केवल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का हो रहा है, अगर वो करते हैं तो उनको यहाँ पर एटीसी की छूट मिलती है, लेकिन और किसी को इसमें टैक्स की कोई छूट नहीं मिलती है। आप बस एक इन्वेस्टमेंट के तौर पर अगर NPS tier 2 में बने रहना चाहते हैं तो एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, वरना इन्वेस्टमेंट के लिए और भी कई ऑप्शंस हैं, अ, जिसको आप ट्राई कर सकते हैं। टियर 2 प्योरली इन्वेस्टमेंट के लिए ये आपका फैसला है। तो मेरे इस तरह के वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। साथ ही में अगर आप मेरे ये वीडियो देखते हैं satya hindi के यूट्यूब चैनल पर तो satya hindi के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।